Just recently PM Modi के द्वारा Announce किया गया कि वो आने वाले कुछी दिनों में रश्या के दौरे पर जाने वाले हैं और in fact अब तो उस दौरे की जो exact dates हैं वो भी सामने आ चुकी हैं लेकिन दोस्तों जैसे ही यहाँ पे PM Modi के office के द्वारा Announce किया गया कि वो Moscow के दौरे पर जाने वाले हैं Immediately अमेरिका के जो राजदूत हैं भारत ने उनके द्वारा एक बहुत थी surprising and shocking statement यहाँ पे दिया गया अमेरिका के जो भारत में राजदूत हैं जिनका नाम है Eric Garcetti उन्होंने यहाँ पर कहा है कि जो भी भारत कमपनिया रूस के खिलाफ वैश्विक प्रतिबंदों का उलंगन करती हैं उसे परिनामों के बारे में सचेत रहना होगा यह काफी surprising है especially coming from a USA's ambassador to India because आम तोर पे यह बातें करते हैं कि किस तरीके से भारत और अमेरिका की दोस्ती बहुत आगे बढ़ सकती है हमारा वैपार बहुत आगे बढ़ सकता है और वहीं पे इनके द्वारा यह वाला statement दिया गया है कि अगर कोई भी company रश्या को help करती हुई पाई गई कोई भी Indian company तो उसको उसके जो परिणाम है वो यहाँ पर भुगत ने होंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं खबर जो है आज से कुछी दिन पहले सामने आई Indian firms who are flouting Russian sanctions will be facing consequences यह statement directly US के ambassador के द्वारा दिया गया है now obviously बात है कि USA इस चीज़ से बहुत ही जादा नाखुश है कि PM Modi रश्या के दौरे पर जा रहे हैं because अगर हम लोग facts की बात करें तो जब से रश्या यूकरेन के बीच में युद्ध शुरू हुआ है तब से लेकर अभी तक इन धाई सालों में PM Modi के द्वारा रश्या का दौ PM Modi ने ये वाला दौरा अनाउंस किया है तो पश्चिमी देशों की जो भी कोशिशें थी वो basically एक तरीके से यहाँ पे नाकाम हो जाती है बात करेंगे इस पूरी development के बारे में क्या-क्या यहाँ पे अमेरिका के ambassador के दौरा basically कहा गया है and what is the reason कि suddenly अमेरिका इस चीज़ को ले के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा कि अनकाडमी के learners के द्वारा 2023 के examination में बहुत ही शांदार performance करके दिखाया गया है top 10 में 4 learners and पूरी list में 300 से भी अधिक learners ऐसे थे जो कि अनकाडमी के साथ जुड़कर के ही अपनी तयारी क तो कर रहे थे और अगर आप भी अपनी तयारी हमारे साथ जुड़के शुरू करना चाहते हैं तो हमारे centers अब नई दिल्ली के करोलबाग में नई दिल्ली के मुकरजी नगर में और साथ में उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं इन सभी centers में हम लोग आपक के courses को current affairs coverage test series साथ में one is to one mentorship and educator interaction जैसी सेवाएं भी available करवा रहे हैं आपको किसी भी तरह की doubt है आप directly center को visit कर सकते हैं या फिर आप नीचे दिये गए phone numbers पर phone भी कर सकते हैं और आपको एक dedicated counselor allocate किया जाएगा जो की आपकी सभी जो problems हैं उनको यहां पे solve करने के लिए आपके available होगा all right so basically अगर हम लोग दौरे की बात करते हैं तो PM Modi का तीसरा कारेकाल शुरू होने के बाद ये पहला विदेशी दौरा है जो की उनके द्वारा किया जा रहा है और हम सभी जानते हैं कि आम तोर पे PM Modi इसके पहले जब दो बार उनका जो पहला और दूसरा कारेकाल था जब वो शुरू हुआ तो आम तोर पे वो अपने जो पडोसी देश हैं उसी को विजट करते हैं लेकिन इस बार पहली बार ऐसा हो रहा है कि PM Modi जो है वो रश्या के दौरे पर जा रहे हैं इससे एक चीज तो clear है कि इंडिया रश्या की importance को समझता है और इसी लिए PM Modi रश् के द्वारा ये वाला statement यहाँ पर दिया गया कि अगर भारत की कंपनिया रश्या को help करेंगी तो भारत की उन कंपनियों को consequences face करने होंगे नाव USA के ambassador ने exactly क्या कहा उसका statement आप लोग यहाँ पर देखिए उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि मुझे अपने भारतिये दोस है कि रूसी युद्ध मशीन जारी ना रहे नाव सर्प्राइजिंग यहाँ पर यह statement नहीं है सर्प्राइजिंग यहाँ पर दूसरा statement बन जाता है जहां पर उन्होंने कहा कि अमेरिका को इस चीज से कोई problem नहीं अगर इंडिया रश्या के साथ कच्चे तेल को लेके वैप G7 countries के द्वारा price cap को निर्धारित किया गया था उस price cap को इंडिया ने अभी तक legally follow किया भी है वैसे यहाँ पर एक और reality भी है जो कि I think US से अभी तक face कर चुका है कि even though अगर अमेरिका यहाँ पर किसी प्रकार की अच्चने या अटकले लेकर आता भी तो इंडिया पहले ही इ एक नहीं कई बार दहरा चुका है कि भले आपको कैसा भी लगे लेकिन हम लोग जो है वो रश्या से कच्चे तेल का वैपार करने ही वाले हैं खैर अमेरिका बेसिकली इंडिया को यहाँ पे डराने की कोशिश कर रहा है और in fact not just over here इसके just आज से कुछी दिन पहले अमेरिक आपकी जो कमपनिया है वो रश्या को help करना बंद नहीं करेंगी तो हम लोग भी आपके उपर sanctions को लगाएंगे इस चीज को लेकर मैंने एक separate video भी बनाई थी और in fact वाकी में जापान के द्वारा एक Indian company के उपर sanctions को यहाँ पर लगा भी दिया गया था so basically America जो है वो इंडिया को सिरफ अपनी तरफ से नहीं बलकि और भी अलग अलग तरीकों से इंडिया को pressurize करने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है what is the main problem कि America suddenly इतना जादा यहाँ पे घबराया हुआ है उसके पीछे reason बड़ा साफ है अगर आप पिछले 2-3 महीनों की जो भी गतिविदिया हैं जो की Russia के President Vladimir Putin ने की हैं उनको देखें तो सबसे पहले मई महीने का time था जब Putin ने China का दौरा किया था और China का जब दौरा किया था तो वो दौरा बहुत successful था इन्होंने कई सारे महाँ पे strategic defense pact वगरा को sign किया ट्रेडिंग pact वगरा को sign किया उसके बाद जस पिछले महीने की बात है व्लादिम्मिर प्यूतिन के दौरा नौर्थ कोरिया का दौरा किया जहां पर जाकर के उन्होंने Kim Jong-un के साथ एक military defense pact को sign किया ये वाली फोटो आप साथ मिलकर के भी अपनी दोस्ती को और बढ़ा रहे हैं and the fact कि इंडिया जैसा देश जो कि अमेरिका के बहुत नजदीक है उसका प्रधान मंतरी जब रश्या के दौरे पर जाता है इससे ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि रश्या की international isolation जो कि अमेरिका करना चाहता था वो य प्रतिन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे और वो अपना जो influence है उसको एशिया में काफी aggressively यहाँ पर फैलाए जा रहे हैं खैर एक चीज़ और है जो कि आपको समझनी होगी कि even though अमेरिका यहाँ पे भारत को केवल डराने की कोशिश कर रहा है the fact of the matter is कि वाकई में ये वाला जो डर है ये काम करता भी है मैं आपको एक case study बताना चाहूंगा कई सारे भारत के ऐसे exporters हैं जो कि ये मानते हैं कि because of the western sanctions या even अगर western sanctions का डर भी होता है न तो कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम लोग रश्या को export तो करना चाहते हैं लेकिन export नहीं कर सकते हैं for example computers हुआ, electronics हु equipment हुआ, हम लोग रश्या को export करना चाहते हैं लेकिन अगर हमने रश्या को export करना शुरू किया, there is a possibility कि जो पश्चिमी देश हैं वो यहाँ पर इस case में हमारे उपर जो sanctions हैं उनको लगाना शुरू कर देंगे, so yes USA के जो ये डगाने के तरीके हैं ऐसा नहीं है कि ये भी काफी closely देखा जाएगा, because यहाँ पर भी उम्मीद है कि काफी सारे बड़े बड़े जो pacts हैं वो यहाँ पर sign हो सकते हैं, देखते हैं क्या होता है, आप लोग दोस्तों क्या सोचते हैं, अमें definitely बताएं comment section में, that's all for now, stay tuned and stay safe.